Hey guys, welcome to my new video में। तो गाइज आपके में भी मोबाइल में बहुत ही स्लो बैटरी चार्ज होती है। आपके जो बैटरी चार्ज होने में लगभग दो से ढाई घंटे लग जाते हैं और ऐसे में आप लोग कोई भी काम करने जाते हैं, जब भी आप लोग सफ़र कर रहे होते हैं मोबाइल में, तो आपका जो बैटरी है उसको चार्ज करने में बहुत ही समय लगता है। तो यहाँ पर हम आप लोगों को ऐसी ट्रिक बताएंगे, मात्र तीस से पैंतीस मिनट में आपकी जो सौ परसेंट बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को बिना स्किप किए आपको लास्ट तक देखेंगे। कहीं आप लोग सफ़र कर रहे हैं या कहीं जा रहे हैं, मात्र आप तीस मिनट आप लोगों के पास हैं तब भी आपका जो मोबाइल है फुल चार्ज हो जाएगा और बैटरी का बैकअप आपको पूरा का पूरा मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपकी बैटरी जो जल्दी चार्ज हो गई है तो वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी, कुछ भी नहीं है, कुछ आपको अलग से हिडन सेटिंग करना होगा, ठीक है। तो जिससे कि आपकी जो फास्ट charging है वो अनेबल हो जाएगी। फिर आपका जो तो ढाई से दो घंटे आपका जो वेट करना पड़ता था मोबाइल चार्ज करने में, वो आपको नहीं चार्ज करना पड़ेगा, ठीक, वो समय आपका बच जाएगा। इतने में आप लोग सफ़र कहीं कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो आपका जो है अच्छी तरीके से सफ़र तय कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको पहली सेटिंग करना है ऐप्स के अंदर। ये सेटिंग आपको सेटिंग के अंदर ज़रूर मिलेगी। तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को सी ऑल ऐप्स जो हैं आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे आपने जितनी भी एप्लीकेशन चला रखी है ना, सारी एप्लीकेशन इसके अंदर आपको मिलेंगी, लेकिन उसका लोगो भी होगा, उसका नाम भी होगा। और यहाँ पे आप लोगों को अगर कोई भी ऐसी एप्लीकेशन आप लोगों को थर्ड पार्टी आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रही है, उसका कोई नाम भी नहीं है और इस तरीके से अगर उसका लोगो भी नहीं है, तो आपको क्या करना, उसको तुरंत यहाँ से डिलीट कर देना है। ये डिलीट कर, अगर ऐसे में हमारे इसके अंदर रहेंगे तो वो हमें फास्ट जो charging है वो अनेबल नहीं होने देंगे। तो आपको पहली सेटिंग ये करना है, आपको सभी को धीरे से देख लेना है। अगर यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा नाम मिल रहा है जिसमें उसका कोई भी नाम नहीं है और साथ में उसका लोगो भी नहीं है, तो आपको उसको डिलीट करना है, ठीक है। तो पहली सेटिंग ये कर लेना है। अब दूसरे नंबर की, तीसरे नंबर की सेटिंग क्या करना है, उसके लिए आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा सिस्टम सेटिंग। तो सिस्टम सेटिंग पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे इसके अंदर आप लोगों को डिप्लोपर ऑप्शन मिलेगा। अगर आप लोगों की में डिप्लोपर ऑप्शन नहीं है तो आप लोग इसको जाकर अपने में लॉगिन करना है। उसके लिए जाना है अबाउट फ़ोन में, वहाँ पे मिलेगा आपको बिल्ट नंबर, उस पर सात से आठ बार लगातार क्लिक करना। ये जो हेडियन सेटिंग है आप लोगों की ओपन हो जाएगी। यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों को डिप्लोपर ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डिप्लोपर ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब इसी के अंदर आप लोगों को कुछ सेटिंग करना है, तो दो सेटिंग आपको यहाँ करना है। तो पहली सेटिंग आपको क्या करना है, यहाँ पे मिलेगी आपको रनिंग सर्विस, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब इसके अंदर आपको कुछ ऐसा देखना है कि कोई थर्ड एप्लीकेशन आप लोगों की तो नहीं यहाँ पे है, वो हमारी बहुत ही ज़्यादा बैटरी का बैकअप ख़त्म करती है, जिससे कि हमारा जो बैटरी जितनी चार्ज नहीं होती उससे ज़्यादा वो ख़त्म करता है। तो आपको ये क्या करना, उसको यहाँ से स्टॉप करना। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये आपको स्टॉप करने का ऑप्शन मिल गया, यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको स्टॉप कर देना है। तो आपको इसको दूसरी आपको सेटिंग ये करना है, अच्छी तरीके से आपको यहाँ पे जान लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे तीसरी सेटिंग करना है। तीसरी सेटिंग करने के लिए नीचे आना है। नीचे आने के बाद वो कौन सी सेटिंग है आपको लास्ट में चले आना थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पे हम चले आते हैं नीचे। तो ये एप्लीकेशन आप लोगों को मिलेगी ज़रूर, आप लोगों को डेवलपर ऑप्शन के अंदर आएंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पे देख लीजिए मैंने पहले से इसको सेटिंग करके रखा है एट मोस्ट वन प्रोसेस। अब ये क्या काम करता है आप लोगों के में, ये फर्स्ट वाला जो आप ऑप्शन है यहाँ पे ये वाला आपको फिर से हम दिखा देते हैं, स्टैंडर्ड लिमिट पर क्लिक होता है। ये हमारा जो है एप्लीकेशन जितनी भी हम अपने मोबाइल के अंदर चलाते हैं ना, वो सारी एप्लीकेशन हमारे बैकग्राउंड में प्रोसेस करती रहती हैं, जो हमारी बैटरी का बैकअप बहुत ही ज़्यादा ख़त्म करती हैं। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे कर लेना है या एट मोस्ट वन पर प्रोसेस पर क्लिक करना है। ऐसे में क्या होता है, हमारी जो एप्लीकेशन है ना, जितनी देर हम चलाएंगे उतनी ही देर तक हमारी बैकग्राउंड में रनिंग करेंगी, उसके बाद वो ऑटोमेटिक बंद होंगी, जिससे कि जो हमारा बैटरी है बहुत ही फास्ट चार्ज होगी। तो आपको यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर कर लेना है या एट मोस्ट वन पर प्रोसेस पर क्लिक करना, ठीक है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे एट वन फर्स्ट प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ। ये जो मैंने तीन सेटिंग बताई हैं, अगर आप लोग ये तीनों सेटिंग कर लोगे तो आपका बहुत ही कम समय में मोबाइल फुल सौ परसेंट चार्ज हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।